कुलुसियों के नाम पॉलुस प्रेडित की पत्री अध्याए एक पॉलुस की ओर से जो परमेश्वर की इच्छा से मसीह यीशु का प्रेडित है और भाई तीमुथी उसकी ओर से मसीह में उन पवित्र और विश्वासी भाईयों के नाम जो कुलुसे में रहते हैं हमारे पिता परमेश्वर की ओर से तुम्हें अनुग्रहे और शान्ती राप्त होती रहे। हम तुम्हारे लिए नित प्रार्थना करके प्रभु यिशु मसीह के पिता अर्थात परमेश्वर का धन्यवात करते हैं क्योंकि हमने सुना है कि मसीह यिशु पर तुम्हारा विश तुम उस्सू समाचार के सत्य वचन में सुन चुके हो, जो तुम्हारे पास पहुचा है और जैसा जगत में भी फल लाता है और बढ़ता जाता है। अर्थाद, जिस दिन से तुमने उसको सुना और सच्चाई से परमेश्वर का नुग्रह पहचाना है, तुम्हें भी ऐसा ही करता है। उसी की शिक्षा तुमने हमारे प्रिय सहकर्मी इप्फ्रास से पाई, जो हमारे लिए मसीह का विश्वास योग्य सेवक है। उसी ने तुम्हारे प्रेम को जो आत्मा में है हम पर प्रकट किया। इसी लिए जिस दिन से ये सुना है, हम भी तुम्हारे लिए ये प्रार्थना करने और बिनती करने से नहीं चूकते, कि तुम सारे आत्मिक ज्ञान और समझ सहित परमेश्वर की इच्छा की पहचान मे परिपूर्ण हो जाओ, ताके तुम्हारा चाल चलन प्रभु के योग्य हो, और वो सब प्रकार से प्रसन हो, और तुम में हर प्रकार के भले कामों का भल लगे, और परमेश्वर की पहचान में बढ़ते जाओ, और उसकी महिमा की शक्ति के अनुसार, सब प्रकार की सामर् से बलवंत होते जाओ, यहां तक के आनंद के साथ हर प्रकार से धीरज और सहनशीलता दिखा सको, और पिता का धन्यवाद करते रहो, जिसने हमें इस योग्य बनाया, कि जियोती में पवित्र लोगों के साथ मीरास में समभागी हूँ, उसी ने हमें अंधकार के वश से छुड़ा कर अपने प्रिय पुत्र के राज्य में प्रवेश कराया, जिसमें हमें छुटकारा, अर्थात, पापों की क्षमा प्राप्त होती है, वो तो अद्रिश्य परमेश्वर का प्रती रूप और सारी स्रिष्टी में पहलोठा है, क्योंकि उसी में सारी वस्तूओं की स्रिष्टी हुई, स्वर्ग की हो अत्वा पृत्वी की, देखी या अन देखी, क्या सिंहहसन, क्या प्रभुताएं, क्या प्रधानताएं, क्या अधिकार सारी वस्तों उसी के द्वारा और उसी के लिए स्रीजी गई है और वही सब वस्तों में प्रथम है और सब वस्तों उसी में स्थिर रहती है और वही दे अर्थात कलीसिया का सिर है वही आदी है और मरे हुओं में से जी उठने वालों में पहलोठा कि सब बातों में वही प्रधान ठेहरे क्योंकि पिता की प्रसन्नता इसी में है कि उसमें सारी परिपूर्णता वास करे और उसके क्रूस पर बहे हुए लोहू के द्वारा मेल मिलाब करके सब वस्तूओं का उसी के द्वारा से अपने साथ मेल कर ले चाहे वे प्रिथवी पर की हों चाहे स्वर्ग बेकी और उसने अब उसकी शारीरिक देह में मृत्यू के द्वारा तुम्हारा भी मेल कर लिया जो पहले निकाले हुए थे और बुरे कामों के कारण मन से बैरी थे ताकि तुम्हें अपने सम्मुक पवित्र और निश्कलंक और निर्दोश बना कर उपस्थित करे यदि तुम विश्वास की नेव पर द्रढ़ बने रहो और उस समाचार की आशा को जिसे तुमने सुना है न छोड़ो जिसका प्रचार आगाश के नीचे की सारी स्रिष्टी में खिया गया और जिसका मैं पॉलुस सेवक बना अब मैं उन दुखों के कारण आनंद करता हूं जो तुम्हारे लिए उठाता हूं और मसीह के कलेशों की घटी उसकी देह के लिए अर्थात कलीसिया के लिए अपने शरीर में पूरी किये देता हूं चिसका मैं परमेश्वर के उस प्रबंध के अनुसार सेवक बना चो तुम्हारे लिए मुझे स्वापा गया कि मैं परमेश्वर के वचन को पूरा-पूरा प्रचार करूं अर्थात उस भेद को जो समयों और पीवियों से कुप्त रहा परंथु अब उसके उन पवित्र लोगों पर प्रकट हुआ है जिन पर परमेश्वर ने प्रकट करना चाहा कि उन्हें ग्यात हो कि अन्य जातियों में उस भेद की महिमा का मुल्ने क्या है और वो ये है कि मसीही जो महिमा की आशा है तुम में रहता है जिसका प्रचार करके हम हर एक मनुष्य को जटा देते हैं और सारे ज्ञान से हर एक मनुष्य को सिखाते हैं कि हम हर एक व्यक्ति को मसीह में सिध्ध करके उपस्थित करें और इसी के लिए मैं उसकी उस शक्ति के अनुसार, जो मुझ में सामर्थ के साथ प्रभाव डालती है, तन मन लगाकर परीश्रम भी करता हूँ। अध्याईदो मैं चाहता हूँ कि तुम जान लो कि तुम्हारे और उनके जो लौदिकिया में हैं और उन सब के लिए जिन्होंने मेरा शारीरिक मुझ नहीं देखा, मैं कैसा परीश्रम करता हूँ। कि उनके मनों में शान्ती हो और वे प्रेम से आपस में गठे रहें। और वे पूरी समझ का सारा धन प्राप्त करें। और परमेश्वर पिता के भेद को अर्थात मसीहिक को पहचान ले। जिसम बुद्धी और क्यान के सारे भंडार छिपे हुए हैं। ये मैं इसलिए कहता हूँ कि कोई मनुष्य तुम्हें लुभाने वाली बातों से धोखा ना दे। क्योंकि मैं यदि शरीर के भाव से तुमसे दूर हूँ, तो भी आत्मिक भाव से तुम्हारे निकट हूँ और तुम्हारे विधी अनुसार चरित्र और तुम्हारे विश्वास की जो मसीह में है द्रिड़ता देखकर प्रसन होता हूँ। सो जैसे तुमने मसीह यीशु को प्रभु करके ग्रहन कर लिया है, वैसे ही उसी में चलते रहो, और उसी में जड़ पकड़ते और बढ़ते जाओ, और जैसे तुम सिखाए गए, वैसे ही विश्वास में द्रिड़ होते जाओ, और अत्यंत धन्यवाद करते रहो। चौकस रहो कि कोई तुम्हें उस तत्व ज्यान और व्यर्थ धोके के द्वारा अहेर ना कर ले, जो मनुष्यों के परमपराईमत और संसार की आदी शिक्षा के अनुसार है, पर मसीह के अनुसार है, क्योंकि उसमें ईश्वरत्व की सारी परिपूंता सदेह वास करती और तुम उसी में भरपूर हो गए हो, जो सारी प्रधान था और अधिकार और सीरो मड़ी है, उसी में तुम्हारा ऐसा खतना हुआ है, जो हाद से नहीं होता, अर्थात मसी का खतना, जिस से सारी रिक देह उतार दी जाती है, और उसी के सादबक्तिस्मा में गाड़े गए और उसी में फरमेश्वर की सक्ति पर विश्वास करके, जिसने उसको मरे हुए में से जिलाया, उसके साथ जी भी उठे। मिटा डाला, और उसको क्रूस पर कीलों से जड़कर सामने से हटा दिया है, उसने प्रधानताओं और अधिकारों को अपने उपर से उतार कर, उनका खुलम खुला तमाशा बनाया, और क्रूस के कारण उन पर जै जैकार की ध्वनी सुनाई। इसलिए खाने पीने या पर्व या नए चांद या सब्तों के विशे में तुम्हारा कोई फैसला ना करें। क्योंकि ये सब आने वाली बातों की चाया हैं पर मूल वस्तुएं मसीह की हैं। कोई मनुष्य आत्म दमन और स्वर्ग दूतों की पूझा करके तुम्हें दौड के प्रतिभल से वंचितना करें। ऐसा मनुष्य देखी हुई बातों में लगा रहता है। और अपनी शारीरिक समझ पर व्यर्थ भूलता है। और उस शिरुमणी को पकड़े नहीं रहता। जिससे सारी देहे जोडों और पठों के द्वारा पालन पोशन पाकर और एक साथ कटकर परमेश्वर की ओर से बढ़ती जाती है। जबकी तुम मसीः के साथ संसार की आदी शिक्षा की ओड़ से मर गये हो तो फिर उनके समान जो संसार में जीवन बिताते हैं, मनुश्यों की आग्याओं और शिक्षा नुसा है। और ऐसी विधियों के वश में क्यों रहते हो कि ये ना छूना उसे ना चखना और उसे हाथ ना लगाना क्योंकि ये सब वस्तुएं काम में लाते लाते नाश हो जाएंगी इन विधियों में अपनी इच्छा के अनुसार गड़ी हुई भक्ति की रीती और दीनता और शारीरिक योगा भ्यास के भाव से ज्ञान का नाम तो है परंटु, शारीरिक लालसाओं के रोकने में इनसे कुछ भी लाब नहीं होता अध्यायतीन सो जब तुम मसीह के साथ जिलाए गए तो स्वर्गी य वस्तुओं की खोज में रहो जहां मसीह विद्यमान है और परमेश्वर की दाहिनी ओर बैठा है पृत्वी पर की नहीं परंटु स्वर्गी य वस्तुओं पर ध्यान लगाओ क्योंके तुम तो मर गए और तुम्हारा जीवन मसीह के साथ परमेश्वर में छिपा हुआ है जब मसीह जो हमारा जीवन है प्रकट होगा तब तुम भी उसके साथ महिमा सहित प्रकट किये जाओगे इसलिए अपने ओ नंगों को मार डालो जो प्रित्वी पर हैं अर्थार वे अभिचार अशुधता दुषकामना बुरी लालसा और लोब को जो मूर्ती पूजा के बराबर हैं इन ही के कारण परमेश्वर का कोप आग्या ना मानने वालों पर पड़ता है और तुम भी जब इन बुराईयों में जीवन बिठाते थे तो इन ही के अनुसार चलते थे पर अब तुम भी इन सब को अर्थात, क्रोध, रोश, बैरभाव, निंदा और मुझ से गालियां बकना ये सब बातें छोड़ दो, एक दूसरे से जूट मत बोलो क्योंकि तुम ने पुराने मनुश्यत को उसके कामू समेत उतार डाला है और नए मनुश्यत को बहन लिया है, जो अपने स्रिजनहार के स्वरूप के अनुसार, ख्यान प्राप्त करने के लिए नया बनता जाता है उसमें ना हूँ, युनानी रहा, ना यहूदी, ना खतना, ना खतना रहित, ना जंगली, ना स्कूती, न दास, और ना स्वतंत्र, केवल मसीही, सब कुछ और सब में है इसलिए परमेश्वर के चुने हुओं की नाई, जो पवित्र और प्रिय हैं, बड़ी करुणा, और भलाई, और दीनता, और नम्रता, और सहनशीलता धारण करो और यदि किसी को किसी पर दोश देने का कोई कारण हो, तो एक दूसरे की सहलो, और एक दूसरे के अपराध क्षमा करो जैसे प्रभू ने तुम्हारे अपराध क्षमा किये, वैसे ही तुम भी करो इन सब के ऊपर प्रेम को जो सिधता का कटि बंध है, बांध लो मसीह की शान्ती, जिसके लिए तुम एक देह होकर बुलाई भी गए हो तुम्हारे रदय में राज्य करे और तुम धन्यवादी बने रहो मसीह के वचन को अपने रदय में अधिकाई से बसने दो और सिध्ध ज्यान सहित एक दूसरे को सिखाओ और चिताओ और अपने अपने मन में अनुग्रह के साथ परमेश्वर के लिए भजन और स्तुतिगान और आत्मिक गीत गाओ और वचन से या काम से जो कुछ भी करो, सब प्रभु यीशू के नाम से करो और उसके द्वारा परमेश्वर पिता का धन्यवात करो हे पत्नियों, जैसा प्रभु में उचित है, वैसा ही अपने अपने पती के आधीन रहो हे पत्नियों, अपनी अपनी पत्नी से प्रेम रखो और उनसे कठोरता ना करो हे बालकों, सब बातों में अपने अपने माता पिता की आग्या का पालन करो क्योंकि प्रभु इससे प्रसन्न होता है हे बच्चे वालों, अपने बालकों को तंग ना करो ना हो कि उनका साहस तूट जाए हे सेवकों, जो शरीर के अनुसार तुम्हारे स्वामी हैं सब बातों में उनकी आग्या का पालन करो मनुष्यों को प्रसन्न करने वालों की नाई दिखाने के लिए नहीं परंतु मन की सिधाई और परमेश्वर के भाय से और जो कुछ तुम करते हो तन मन से करो ये समझ कर कि मनुष्यों के लिए नहीं परंतु प्रभू के लिए करते हो क्योंकि तुम जानते हो कि तुम्हें इसके बदले प्रभू से मिरास मिलेगी तुम प्रभू मसीह की सेवा करते हो क्योंकि जो बुरा करता है वो अपनी बुराई का फल पाएगा वहां किसी का पक्षबात नहीं अध्यायचाद हे स्वामियों अपने अपने दासों के साथ नयाय और ठीक ठीक व्यवाहर करो ये समझ कर कि स्वर्ग में तुम्हारा भी एक स्वामी है प्रार्थना में लगे रहो और धन्यवात के साथ उसमें जाक्रित रहो और इसके साथ ही साथ हमारे लिए भी प्रार्थना करते रहो कि परमेश्वर हमारे लिए वचन सुनाने का ऐसा द्वार खोल दे कि हम मसीह के उस भेत का वरणन कर सकें जिसके कारण मैं कैट में हूँ और उसे ऐसा प्रकट करूँ जैसा मुझे करना उचित है अवसर को बहु मुल्ले समझ कर बाहर वालों के साथ बुध्धिमानी से बरताव करूँ तुम्हारा वचन सदानु ग्रह सहित और सलोना हूँ कि तुम्हें हर मनुष्य को उचित वीती से उत्तर देना आजाए प्रियभाई और विश्वास योगी सेवक तुखिकुस जो प्रभू में मेरा सहकर्मी है मेरी सब बातें तुम्हें बता देगा उसे मैंने इसलिए तुम्हारे पास भेजा है कि तुम्हें हमारी दशा मालूम हो जाए और वो तुम्हारे हिर्दयों को शान्ती दे और उसके साथ उन्हें सुमुस को भी भेजा है जो विश्वास योगी और प्रिया भाई और तुम ही में से है ये तुम्हें यहां की सारी बाते बता देंगे अरेस तर्खुस जो मेरे साथ कैदी है और मर्कुस जो बरनबा का भाई लगता है जिसके विशे में तुमने आग्या पाई थी कि अदि वो तुम्हारे पास आए तो उससे अच्छी तरहा व्यवाहर करता है और येशु जो युस्तुस कहलाता है तुम्हें नमस्कार कहते हैं खत्रा किये हुए लोगों में से केवल ये ही परमेश्वर के राज्जी के लिए मेरे सहकर्मी और मेरी शान्ती का कारण रहे है इप्फ्रास जो तुम में से है और मसीह येशु का दास है तुम से नमस्कार कहता है और सदा तुम्हारे लिए प्रार्थनाओं में प्रयत्न करता है ताके तुम सिध्ध होकर पून विश्वास के साथ परमेश्वर की इच्छा पर स्थिर रहो मैं उसका गवा हूँ कि वो तुम्हारे लिए और लौदी किया और हेरा पुलिस वालों के लिए बड़ा यत्म करता रहता है प्रिये वैदे लूका और देमास का तुम्हे नमस्कार लौदी किया के भाईयों को और नुमफास और उनके घर की कलीसिया को नमस्कार कहना और जब ये पत्र तुम्हारे यहां पढ़ लिया जाए तो ऐसा करना कि लौदी किया की कलीसिया में भी पढ़ा जाए और वो पत्र जो लोदी किया से आए उसे तुम भी पढ़ना फिर अर्खिपुस से कहना कि जो सेवा प्रभु में तुझे सौपी गई है उसे साफधानी के साथ पूरी करना मुझ पॉलूस का अपने हाथ से लिखा हुआ नमस्का मेरी जंजीरों को स्मरन रखना तुम पर अनुक्रह होता रहे आमीन